नमस्कार आप देख रहे हैं धंगा शक्ती न्यूज और मैं हूँ आपके साथ आर्ती सिंगा साथ और उप करते हैं खास ख़बरों की और राजवीर पाल मर्डर केस के दो अभ्युक्तों को हल्दौर थाना पुलिस ने गिर्फतार कर लिया है गाउं खातापुर थाना हल्दौर राजवीर पाल पर गोली मार कर हत्या कर दी गए थी जिसमें आज पुलिस को सफलता हाथ लगी है हत्या में वांचत अपरार्दी हिमांशु और बालपरार्दी अर्मोल को हत्या के आरोप में ग्रिफतार किया गया है पुलिस की पूश्टाच में उनकी निशान देही पर घटना में परियुक्त एक तमंचा 315 बोर एक खोका कारतूस एक सोने का ओम ब्रतक का पर्स बरामत किया गया ब्रतक राजवीर पाल प्रदियन दूद के लिए गाउं में जाता था वो अनमोल की बहर से उसके प्रेम प्रसंग थे इस मामले को लेकर परिवार में कई बार जगड़ा भी हुआ इसी रंजश को लेकर प्रेमिगा के भाई अनमोल वहिमाशु ने मिलकर उसकी हत्या की योजना बना कर हत्या को अन्जाम दिया था यह जानकारी डॉक्टर धर्मवीर पुलिस अदिक्षक बिजनौर द्वारा प्रस कॉंफर्स कर दी गई ग्रफ्तार अभ्युक्तों को मर्डर केस दफा 302 में जेल भीज़ा जा रहा है यह जानकारी डॉक्टर धर्मवीर पुलिस अदिक्षक बिजनौर द्वारा प्रस कॉंफर्स कर दी गई ग्रफ्तार अभ्युक्तों को मर्डर केस दफा 302 में जेल भीज़ा जा रहा है द्वारा किया गया है एक लड़की के साथ राजबीर का अंतरंगता दोस्ती और गाउं में आसपास बदनामी होने लगी लड़की के भाई द्वारा अपने चचेरे तहरे भाई हिमासु और विशु से इसकी योजना बनाई गई योजनावत तरीके से इनको बोली मारी गई दो अभित्वों को ग्रफतार के लिए गया हिमासु एमर्याट अन्य पो वीशु को ग्रफतारी सेस है उसको वीशोगर ग्रफतार के लिए जाएगा तमंचा लुकेट पर्स आजं बरामध है पुलिस टिउम को परच्य क्या और रुपय का नाम दिया गया है इतना ही, खबरों का अजसरा लगातार जा रही है आप बने रहें धनकर शक्ती न्यूस के साथ नमस्कार